अस्सलाम वालेकुम hope you are all doing well. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़े की potato donuts recipe. ये बहुत ही यमी और क्रिस्पी बनती है और देखने में भी इतनी प्यारी लगती है, सो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए होंगे चार से पाँच आलू, उन्हें हमने कट करके उबाल लेना है और एक प्याज जिसे मैंने इस तरह कट किया हुआ है और तीन सब्ज़ मिर्चें लेनी है हमने। अब हमने इन्हें कर लेना है चॉप। चॉप करने के बाद हम इसका पानी जो है वो इसे निकाल देंगे, क्योंकि अगर इसमें हम पानी रहने देंगे ना इसका प्याज का, तो फिर इससे ये हमारे donuts जो होंगे वो टूट जाएंगे। तो अब हमने लेने हैं आलू जो हमने उबाल लिए हुए हैं, इसको आपने अच्छे तरीके से कर लेना है मैश। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच मिर्चों का, ये मैंने टेबल स्पून लिया है, इसमें टी स्पून यूज़ नहीं किया मैंने। और आधा चम्मच ही आपने इसमें डाल देना है हल्दी का। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाला जो है ये आपने बारीक पीसा हुआ ही इसमें ऐड करना है। और उसके बाद नेक्स्ट जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है कसूरी मेथी, क्योंकि इससे बहुत ही प्यारी खुशबू आती है। और इसके अलावा इसमें हम ऐड करेंगे पुदीना। मेरे पास जो है वो खुश्क पुदीना है, आप इसमें फ़्रेश भी ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हमने इसमें ऐड करना है खुश्क धनिया, इसे भी आपने पीस लेना है अच्छे तरीके से। और इसके बाद नेक्स्ट जो हम ऐड करेंगे वो है काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च जो है वो आपने वन फोर्थ जो है टेबल स्पून वो इसमें ऐड करना है। और इसमें जो है आपने वो जो अजवाइन होती है उसकी एक चुटकी ज़रूर डालनी है। इसके बाद हमने क्या करना है, क्योंकि मुझे वो पसंद नहीं थी इसलिए मैंने उसमें ऐड नहीं की। तो अब आपने क्या करना है, ये जो हमने प्याज और मिर्चें जो थी इसे चॉप किया था ये ऐड कर देना है इसमें। और इस, इसके बाद इसमें तीन चम्मच हमने डालने हैं कॉर्नफ्लोर के और तीन चम्मच ही इसमें हमने डाल देने हैं ब्रेड क्रम्स के। इसे डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया अगर आप इसमें ज़्यादा भी डाल देते हैं तो कोई मसला नहीं है। सब्ज़ धनिया जो होता है इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक आता है जो भी चीज़ हम तैयार करते हैं। इसके अलावा इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो सब्ज़ धनिया डालने के बाद आपने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इस बर्तन में I think ये मिक्स नहीं होगा, इसलिए इससे बड़े बाउल में इसे डाल के मैं मिक्स करके लाती हूँ। और उससे पहले हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया, तो इसमें एक चम्मच जो है वो नमक का डालना है हमने। और अगर आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसे कम ज़्यादा करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। तो अब मैंने इसे कर लिया ऐसे तरीके से मिक्स। मिक्स करने के बाद अब आपने क्या करना है, जब इसे आपने donuts जो हैं वो तैयार करने हैं तो आपने सबसे पहले भी ऑयल लेना है जो अपने आपने हाथों पे लगा लेना है, क्योंकि जब आप इसे बनाएंगे तो ना तो ये आपके हाथों के साथ चिपकेगा और ये बहुत ही अच्छा बन जाएगा। तो मैंने ये जो है ऑयल अपने हाथों पे लगा लिया है। तो इस तरह आपने जिस तरह हम वो बनाते हैं, शामियाँ बनाते हैं या आलूओं के जो है वो बनाते हैं टिक्कियाँ वगैरह, तो इस तरह आपने इसे तैयार करने के बाद आपने ये जो है अपने हाथों से इसे आपने सेट कर लेना है। मतलब ये या तो आप कोई स्पैचुला भी यूज़ कर सकते हैं या अपनी फिंगर से भी इसे शेप दे सकते हैं। तो इस तरह से शेप देने के बाद आपने इसे किसी भी प्लेट में रख लेना है। और अब हमने लेना है एक अंडा और उसके बाद हमें इसके साथ चाहिए होंगे ब्रेड क्रम्स। अब आपने यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जब आप इसे अंडे में डिप करेंगे आपने उसी हाथ के साथ ब्रेड क्रम्स में इसे नहीं रखना, बल्कि दूसरे हाथ के साथ आप इसे रखेंगे। तो ये सबसे पहले इसे मैंने अंडे में डिप कर दिया, अच्छे तरीके से इसकी साइड चेंज कर दूँगी।
और अच्छे तरीके से इसे लगाने के बाद अब मैं इसे यहाँ से उठाऊंगी और इसे ब्रेड क्रम्स में रख दूँगी और अच्छे तरीके से वो लग जाएंगी जब इसके। अब ये अच्छे तरीके से इसे लगा देंगे हम, इसकी साइड चेंज करेंगे ताकि ये अच्छी तरह लग जाए और उसके बाद हम इसे किसी भी प्लेट में या डिश में से निकालते जाएंगे। और जब ये सारे तैयार हो जाएंगे फिर हम ऑयल रख देंगे चूल्हे पे गर्म होने के लिए। अब इसे दोबारा एग वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे एक बार लगा चुके हैं और ये हमारे कंप्लीट रेडी हैं। तो इस तरह मैंने ये सारे तैयार कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है, इसे फ्राई करना है और फ्राई करते हुए इस चीज़ का ख्याल रखिएगा क्योंकि इसके सेंटर में ये थोड़ा होल था तो मैंने इसे यहीं से पकड़ के इसे डाला था तो उससे मेरी उंगली भी जल गई थी। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, जो शामियाँ वगैरह हम फ्राई करते हैं ना उस वो हम ऐसे ही डालते हैं, तो इसे इस तरह पकड़ते हुए ख्याल रखिएगा। तो इस तरह इसे हमने कढ़ाई में डालते जाना है और इसे फ्राई करते जाना है। तो ये बहुत ही मज़े की तैयार होती हैं और इसका टेस्ट भी बहुत ही यमी यमी सा होता है क्योंकि जो क्रंची क्रंची हो जाती है ना ब्रेड क्रम्स की वजह से, तो इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। अब हमने इसे इतना फ्राई करना है कि इसका कलर चेंज हो जाए क्योंकि इस पर जो ब्रेड क्रम्स हैं उसका कलर जब डार्क थोड़ा सा हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे, ठीक है। तो अब इसका कलर जो है एक साइड से थोड़ा चेंज हो गया तो ये इसकी साइड हम चेंज कर देंगे। तो इसके साइड चेंज करने के बाद आप इसे पकाते जाएंगे जब तक ये अच्छे तरीके से इसका कलर जो है वो ब्राउनिश सा ना हो जाए तब तक। तो इसे अच्छे तरीके से रेडी करने के बाद आपने किसी भी डिश में या किसी भी प्लेट में इसे निकाल लेना है। इससे ये होता है कि इसकी जो है ना, जो हम न्यू कोई भी चीज़ बनाते हैं ना उससे, वैसे तो हम अगर वो आलू वाली टिक्कियाँ बनाते हैं तो वो भी इस तरीके से बनती हैं, लेकिन उसमें क्योंकि ब्रेड क्रम्स और कॉर्नफ्लोर इस तरह की चीज़ें हम ऐड नहीं करते हैं, इससे इसकी लुक भी चेंज आती है। अगर हम ये बनाएंगे ना तो ये बहुत प्यारा लगेगा, अगर आप किसी के सामने रखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और इसके अलावा जो है इसका टेस्ट भी उससे डिफरेंट होता है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।